इनके लब रंगी की निछावर थी कि जिसने।
अच्छा, अब्दुल्ला कादरी झारखंड से इनका सवाल ये है, क्या खैनी, गुटखा या bidi cigarette peene wale shakhs की इमामत के बारे में क्या शरीयत का हुक्म है? ऐसे शख्स के पीछे नमाज़ पढ़ी जा सकती है, नहीं पढ़ी जा सकती? असल में ये कि bidi cigarette या खैनी या जितनी भी ये सारे मामलात हैं ना, ये सारे हैं तो शरीयत के अगर बात करें तो हलाल हैं, यानी इनका खाना पीना ये हराम नहीं है। लेकिन ये कि जो चीज़ें मुआशरे में इज़्ज़तदार या अच्छी खाने पीने के एतबार से नहीं समझी जाती, इज़्ज़तदार लोग उसको नहीं खाते पीते, तो उसको खाने पीने से उन लोगों को परहेज़ भी करना चाहिए। लेकिन ये कि हर किसी की आदत हो जाती है तो जल्दी वो जाती नहीं है। तो अगर इसमें इमाम इतनी रियायत करता है कि भाई नमाज़ के वक्तों में ये चीज़ें नहीं हैं, ख़ास तौर से पान या खैनी से इतनी दिक्कत नहीं है जितनी बीड़ी सिगरेट से होती है, तो अगर ये कि इमाम नमाज़ के वक्त में इस चीज़ को एहतियात करता है कि नमाज़ से पहले या उस वक्त में नमाज़ नहीं है उस वक्त ये काम करता है, और नमाज़ से पहले जो है ना अच्छी तरीके से मुंह को साफ़ कर लेता है कि उसमें कोई महक या बदबू बाकी ना रहे, तो उस शख्स के पीछे नमाज़ पढ़ सकते हैं, उसमें कोई हर्ज वाली बात नहीं है, नमाज़ बिना कराहत हो जाएगी। लेकिन अगर ये कि इमाम इसी हाल में मस्जिद में आता जाता है, अगरचे नमाज़ का टाइम नहीं है, तो ऐसी सूरत में यानी मुंह में बदबू लेकर मस्जिद में जाना ये जायज़ नहीं है। तो अगर कोई ऐसा है कि वाकई वो इस तरीके का मामला करता है तो उस वक्त जो है ना मस्जिद के अंदर ना हो, यानी जहाँ नमाज़ पढ़ी जाती है अपने हुजरे में रह सकता है, लेकिन मस्जिद के अंदर ना हो कि वो बदबू वाले मुंह के साथ मस्जिद में जाना जायज़ नहीं है। दूसरी बात यह है कि जो इमाम वगैरह है, क्योंकि जब लोग इस तरीके के सवाल करते हैं तो कहीं ना कहीं उनके तसव्वुर में ये चीज़ रहती है कि वो इस चीज़ों को जायज़ नहीं समझते। एक तो पहली बात यह, अगरचे ये चीज़ें जायज़ हैं, हराम नहीं है, लेकिन वो इसको हराम ही समझते हैं, तो इसीलिए वो ये सवाल करते हैं। तो इमामों को ये इस तरीके के जो दीनी पेशवा हैं, कम से कम उन अवामुन्नास के सामने ऐसे काम करने से बचना भी चाहिए कि जहाँ लोग उसकी तरफ उंगली उठाएं। जैसा कि आला हज़रत ने एक मिसाल के तौर पर फ़तावा रज़विया शरीफ में लिखा है एक जायज़ काम के ताल्लुक से कि इमाम को वो जायज़ काम करना जायज़ नहीं है, यानी ऐसा जायज़ काम करना। वहाँ एक मिसाल भी दी है, जैसे कि तस्वीर खींचने के बारे में, मुर्दे की तस्वीर के बारे में, कि अगरचे वो जायज़ है, लेकिन ये कि किसी ऐसे शख्स को करना कि जहाँ लोग उससे बदज़न हो जाएं, लोग उस पर उंगली उठाएं, क्योंकि लोग इसको जायज़ नहीं समझते। तो इसीलिए अल्लाह ने फरमाया कि फिर वहाँ उन लोगों को इससे बचना चाहिए कि वो ये काम ना करें, यानी मुर्दे की तस्वीर लेने वाला काम वो लोग ना करें कि जिसको कौम ये तसव्वुर नहीं कर सकती कि वो तस्वीर खींचना है, क्योंकि लोगों को ज़्यादा मसाइल मालूम नहीं होते अपनी ज़रूरत के, तो फिर क्या होता है, लोग उसमें बदगुमानी के अंदर उतर आते हैं। ये भी नाजायज़ और गुनाह का काम है। और फिर एक दूसरे के पीछे इमामों की ग़ीबत करने लगते हैं, लोगों को उकसाने लगते हैं, तो लोग जो है ना बदज़न होते ही चले जाते हैं। तो बेहतर ये है कि आइम्मा इकराम को ये जो इस तरीके का मामला करते हैं उनको आवाम के सामने ऐलानिया खुले तौर से सब बातें ना करें तो बेहतर है कि जिसमें सवाल करने की लोगों को नौबत ही ना हो, लोगों जो है ना वो बदज़न होने से भी बच जाएँ, ग़ीबत चुगली से भी बच जाएँ। और उन लोगों के साथ के जिनके साथ इमाम का या इस तरीके के लोगों का उठना बैठना और वो लोग इन चीज़ों को समझते हैं कि जायज़ है, तो उस मजलिस में करने में कोई हर्ज नहीं है। लेकिन ऐलानिया तौर से बाहर पीना बीड़ी का, सिगरेट का ख़ास तौर से, कि जिसको लोग अच्छा नहीं तसव्वुर करते, ख़ास तौर से इमाम के साथ या दीनी पेशवा के साथ, अगरचे जायज़ है, तो ऐसे जायज़ काम के जो हमारी आवाम में गलत मशहूर है, या अगर कोई जायज़ काम इमाम करेगा तो उसको हकारत की नज़र से लोग जो है ना देखेंगे, तो फिर उन कामों से ऐसे मौके पर भी उन लोगों को बचना चाहिए कि लोगों के अंदर नफ़रत का ज़रिया पैदा ना हो, यानी उनके पीछे नमाज़ पढ़ने वाले मुक्तदियों के जो है वो नफ़रत दिलों में उनके पैदा ना हो, तो बचना चाहिए। बाकी ख़ास नमाज़ के वक्त में अगर ख़याल रख रहा है इमाम के नमाज़ के वक्त में ये काम नहीं करता, तो नमाज़ में कोई कराहत वाली बात नहीं है।
मेरा नाम फाजिला सत्तार है। चैनल लाइक करो, सब्सक्राइब करो।
पत्थर में हसन लाले पुरनवार बनाया।